26 मुबाई वा 1,180,000 नगदी वा 1,5000 लाग के अभ्धुशन वा तमझा बरामत के साथ 4 शातित चोर गिरफतार कोतवाली पुलिस ने 5 चोरियों का किया खुलासा 26 मुबाई वा 1,8 resent,000 नगदी वा 1,5000 लाग के अभ्धुशन वा तमझा बरामत देवरिया जिले में लगातर हो रही चोरी की घटना को लेकर हरकम मचा हुआ था जिसको पुलिस अधीग शक डॉक्टर श्रीपती मिश्री ने सदर कोतवाली पुलिस को जल्द चोरों को पकड़ने के लिए निदेश दिया था एसपी के निदेश मिलते ही कोतवाली पुलिस ने हरकत में आते हुए रविवार को चोड गिरोह का खुलासा किया है जिसका खुलासा पुलिस अधीक्षक बेवरिया डॉक्टर श्रीपती मिश्री ने रविबार को कोटवाली में परिसर में पत्रकार वार्ता के दौरान किया एस पी डॉक्टर श्रीपती मिश्री ने पत्रकारों को बताया कि लगातार हो रही चोडियों को लेकर जिले की पुलिस को सक्त कार्यवाही करने का निर्देश दिया गया था जिसके क्रम्मे सदर कोत्वाल टीजे सिंग मैफोस मुख्विर की सूचना पर चख्यवा धाला से माल गोदाम होते हुए चार शातिर बदमाशों को पकड़ा है पकड़े गए चोड में राजन गौंड राहूल गौर अमर जिसके साथ एक किशोड को भी पकड़ा है जिसके पास से 26 मुबाई एक लाक नियासी हजार रुपया आभूशन तथा दो तमंचावद दो कार्टूस गरामद हुआ है सभी को विरफतार करके मुकदमा पंजी प्रित किया गया है शहर में रामगुलाम टोला, सुनुघट, ट्यूबेल कॉलोनी, सलिमपूर रोड आधी जगहों पर बिगत दिनों हुई चोरियों का खुलासा हुआ इस कुलासे की सफलता पर गोरकपुर डियाई जी ने टीम को 10,000 इनाम दिया है औरे, गोर सर्ब झाली करते का बादय।